जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आज आपके लिए ठोस अवस्था का अगला वीडियो लेके आए हैं, जिसमें हम लोग जानेंगे क्रिस्टलीय ठोसों की samanvay sankhya के बारे में, जिसको इंग्लिश में coordination number भी कहा जाता है। और इसको शॉर्ट में बच्चों हम लोग दिखाते हैं cn से। क्लियर हुआ? तो आइए फिर जानते हैं samanvay sankhya को। क्रिस्टलीय जालक में कोई आयन जितने विपरीत आवेश वाले आयनों से घिरा रहता है, उन विपरीत आवेशित आयनों की संख्या samanvay sankhya कहलाती है। जैसे NaCl crystal में samanvay sankhya छह अनुपात छह, सीजियम क्लोराइड में samanvay sankhya आठ अनुपात आठ और जिंक सल्फाइड क्रिस्टल में samanvay sankhya या फिर coordination number चार अनुपात चार होता है। अब मैं ये आपको उदाहरण की सहायता से स्पष्ट करता हूं। बच्चों, आप जानते हैं कि जो क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ होते हैं उनके अवयवी कण आयन होते हैं, वो आयनों से मिलके बने होते हैं। ये आयन अर्थात धनायन और ऋणायन दो प्रकार के आयन एक दूसरे के साथ में एकांतरित होते हैं, यानी कि एक के अंतर पे होते हैं। धनायन के बाद क्या आएगा? ऋणायन आएगा। ऋणायन के बाद क्या आएगा? धनायन आएगा। इस प्रकार विपरीत आवेशित आयनों के ये संपर्क में होते हैं, जुड़े होते हैं। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं धनायन के चारों तरफ क्या आ रहे हैं? ऋणायन आ रहे हैं, और यहाँ पे हमने ऋणायन लिया है तो उसके चारों तरफ धनायन आ रहे हैं। कुछ ऐसा ही निश्चित क्रम होता है हमारे ठोस आयनिक क्रिस्टल में, ये हम लोग जानते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछता हूं कि भाई ये जो हमारा आयन है, इस धनायन के चारों तरफ विपरीत आवेशित कितने ऋणायन उपस्थित हैं, तो बताइए इस वाले के, तो उत्तर होगा एक यहां पर है और दूसरा यहां पे है। तो इस धनायन के लिए जो आपका coordination number या samanvay sankhya होगी वो दो होगी। क्लियर है जी। अब इसी प्रकार इस वाले ऋणायन के लिए, इसी ठोस में अगर मैं इस वाले ऋणायन के लिए पूछूं पूछूं आपसे कि भाई बताओ इसको विपरीत आवेशित कितने आयन घेर रहे हैं, कितने आयन इसके संपर्क में है, तो आप ही बताओ इस ऋणायन के संपर्क में या इसके चारों तरफ कुल कितने धनायन हैं, तो आपको दो दिखाई दे रहे हैं। तो इस ठोस के अंदर धनायन और ऋणायनों की samanvay sankhya दो अनुपात दो है, यानी कि एक धनायन को दो ऋणायन घेरेंगे और एक ऋणायन को दो धनायन घेरेंगे। क्लियर हुआ? अब यहां पर आ जाइए, बताइए इस क्रिस्टलीय ठोस की samanvay sankhya क्या होगी। अब आपको पता है कि samanvay sankhya जो होती है वो आयनों के लिए होती है। तो इस क्रिस्टल के अंदर आप बताइए कि यहाँ पे इस धनायन को कितने विपरीत आवेशित ऋणायन घेर रहे हैं, तो उत्तर आएगा चार। इसी प्रकार अगर क्रिस्टल को पूरा बनाते हैं तो आप पाएंगे एक ऋणायन को चार धनायन घेरेंगे। तो किसी भी आयन को जितने विपरीत आवेशित आयन घेरते हैं उन आयनों की संख्या कहलाती है samanvay sankhya. अभी क्लियर नहीं हुआ होगा, आप चिंता न करें, अगला एग्जांपल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए थोड़ी सी व्यवस्था दिखाई है आपको आयनों की। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे ऋणायन की। आप बताइए इस ऋणायन के लिए samanvay sankhya क्या दिखाई दे रही है या क्या होगी। तो आप देखिए samanvay sankhya निकालने के लिए जिस आयन के लिए आपको samanvay sankhya निकालनी है उसके चारों तरफ कुल कितने विपरीत आवेशित आयन उपस्थित है उनकी संख्या गिन लीजिए। तो आप बताइए कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह। तो सर यहाँ पे छह आ गया संख्या उन धना-, धनायनों की जो ऋणायन को घेरे हुए हैं। इसी प्रकार अगर आप पूरा बनाएंगे यहाँ पर तो इस ऋण, इस धनायन को भी छह विपरीत आवेशित ऋणायन घेरते हुए स्पष्ट होंगे। तो अगर मैं ये कहूं कि यहाँ पे इस क्रिस्टल की जो samanvay sankhya है वह छह अनुपात छह होगी। क्लियर है? अभी क्लियर नहीं हुआ होगा, ये तो मैंने आपको सिंपल एग्जांपल से समझाया है। तो याद रखिएगा samanvay sankhya का तात्पर्य होता है कि किसी आयन को विपरीत आवेशित जितने धनायन या ऋणायन घेरते हैं उन विपरीत आवेशित आयनों की कुल संख्या samanvay sankhya कहलाती है। अब हम लोग चलेंगे NaCl में। क्लियर है? तो NaCl में samanvay sankhya या coordination number Cn जो होता है वो छह अनुपात छह होता है। सीजियम क्लोराइड में आठ अनुपात आठ होता है, जिंक सल्फाइड में चार अनुपात चार होता है। ये आपको याद भी होना चाहिए। अब यहाँ पे एक सवाल है कि छह अनुपात छह का मतलब क्या है, तो चलिए फिर देखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपके सामने जो फिगर है, चित्र है, ये NaCl ठोस का है जी। तो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं, ये है NaCl crystal. Clear हुआ? इस क्रिस्टल को आप देखिए और यहाँ पे Na धनायन है हमारा जी, क्लियर हुआ, और जो Cl है वो हमारा ऋणायन है। क्लियर है? Na plus को जो है वो यहाँ पे गुलाबी रंग के पिंक कलर के जो बॉल हैं इन गेंद से दिखाया हुआ है, और जो हमारे क्लोराइड ऋणायन है Cl minus जो है उनको आपको हरे रंग की बॉल से या स्फीयर से या फिर गेंद से दिखाया हुआ है। यह आपको स्पष्ट है। सवाल फिर से वही आता है कि यहाँ पे NaCl का samanvay sankhya क्या होगी, coordination number क्या होगा। तो चलिए फिर एक काम करते हैं, हम लोग पकड़ते हैं ऋणायन। तो ऋणायन जो है वो दिखा रखे हैं आपने किससे, हरे रंग की बॉल से। तो ये लीजिए, ये है आपका Cl minus.
अब आपको पता है कि Cl minus को कौन घेरेगा, तो Cl minus का विपरीत आवेशित जो आयन है वो धनायन होगा, और धनायन को हमने दिखाया हुआ है Na plus से। Na plus जो है वो गुलाबी रंग की गेंद है। तो आप सिर्फ ये देखिए कि इस वाली हरे रंग की गेंद को कुल कितनी गुलाबी रंग की गेंदें छू रही हैं या इसके संपर्क में है, सीधे संपर्क में होना चाहिए। तो देखिए एक तो ये जुड़ा हुआ है इससे जी, है ना, ये वाला एक, एक ये जुड़ी हुई है दो, एक ये देखिए जुड़ी हुई है तीन, एक जुड़ी हुई है चार, एक ये है पांच और एक ये छह। सर ये जुड़ी हुई नहीं है क्योंकि बात हो रही है हरे कलर की, और हरे कलर यानी Cl minus को घेरेगा कौन, कौन इसके संपर्क में होगा, Na plus यानी गुलाबी रंग वाला। देख लीजिए, आप ही देख लीजिए। तो उत्तर हुआ कि एक Cl minus को छह Na plus घेर रहे हैं या छह Na plus विपरीत आयन जो है वो इसके संपर्क में है। तो ये जो संख्या है ये कहलाएगी यहां पे samanvay sankhya. अगर दिखाना चाहूं तो क्या दिखाऊंगा, छह अनुपात छह। क्लियर हुआ, यानी कि एक ऋणायन को छह धनायन घेरेंगे, उसी प्रकार उसी प्रकार एक धनायन को छह ऋणायन घेरते हैं। तो ये कहलाती है samanvay sankhya. और एग्जाम्पल लेते हैं दूसरे वाला जी, क्लियर जरूर होगा आपको। ये लीजिए, ये आपने कहा था सीजियम क्लोराइड में samanvay sankhya आठ अनुपात आठ होती है, तो यहाँ पे हम लोग सीजियम क्लोराइड ही लेके आए हैं। ये वाला जो आप गुलाबी वाला देख रहे हैं ये सीजियम धनायन है जी हमारा, क्लियर हुआ, ये लीजिए। और ये हमारा जो आप देख रहे हैं ये हमारा क्लोराइड ऋणायन है। चलिए क्लियर है आपको ये। तो सीजियम क्लोराइड का यहाँ पे हमने एक यूनिट सेल ले लिया है, ये एक यूनिट है। अभी क्लियर नहीं होगा यूनिट सेल मैंने बताया नहीं है, मैं समझाने की कोशिश करता हूं। ये देखिए मैंने यहां से एक टुकड़ा ऐसा निकाल लिया है, क्लियर है, एक टुकड़ा मैंने यहां से निकाल लिया है, कोई सा एक टुकड़ा लीजिए, ये देखिए ये वाला टुकड़ा मैंने यहाँ पे निकाल लिया है समझाने के लिए आपको। जो एक टुकड़ा आप देख रहे हैं सीजियम क्लोराइड है। बात होती है सीजियम क्लोराइड है क्या, सीजियम क्लोराइड एक आयनिक क्रिस्टल ठोस है, ये दो प्रकार के आयनों से मिलके बना है, सीजियम धनायन, क्लियर है, क्लोराइड यहाँ पे ऋणायन है। आप यहाँ पे ये बताइए कि इस वाले जो ये पीले रंग वाले हैं ये तो है हमारे Cl minus, clear है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे Cl minus, Cl minus, Cl minus, और एक गुलाबी रंग का आपको या मर्जेंटा कलर का यहाँ पे दिखाई दे रहा है सर, वो क्या है आपका सीजियम धनायन। तो मेरा सवाल ये है कि आप ध्यान से देखिए कि अगर हम लोग यहां पे टच करते हैं इसको सीधा सीधा, एक सीजियम धनायन को कुल कितने Cl minus ऋणायन टच करेंगे, सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, आठ।
अब जिन लोगों को ये क्लियर नहीं हुआ है उनके लिए एक दूसरी इमेज लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये वाली इमेज देखिए बहुत सिंपल सी है। फिर से देखिए यहाँ पे टच करके दिखाता हूं मैं आपको, ध्यान से देखिएगा, ये टच करके दिखाता हूं। ये देखिए यहाँ पे ऐसे, ये देखिए ये जो आप देख रहे हैं ग्रीन वाले, ये आपके सी एल माइनस है। देखिए देखिए ये देखिए यहां से ये वाला टच करेगा, जुड़े होते हैं जी आपस में ये। अगर ये जुड़ेंगे नहीं तो आपका जो क्रिस्टल ठोस है वो स्थायी नहीं होगा। क्लियर है? ये देखिए, तो ये देखिए दो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। आप देख पा रहे हैं कि कुल मिला के एक धनायन को आठ ऋणायन घेर रहे हैं। अगर मैं बात करूं इसी प्रकार एक ऋणायन को आठ धनायन स्पर्श करेंगे। क्लियर हुआ? तो यहां पे सीजियम क्लोराइड की जो samanvay sankhya होगी वो क्या होगी जी, आप ही बता दो। आठ, हाँ हाँ बोलिए ना, आठ अनुपात आठ होगी samanvay sankhya. क्या ये आपको स्पष्ट है? अब एक एग्जाम्पल और बचा है जो एग्जाम में आता है, जो आपने यहाँ पे लिखा हुआ है ZNS बोले तो जिंक सल्फाइड। आइए उसको भी समझ लेते हैं। जिंक सल्फाइड में आपने जाना कि जिंक सल्फाइड में samanvay sankhya चार अनुपात चार है। इसका तात्पर्य क्या हुआ, आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो इमेज बनी हुई है इसमें देखिए जिंक धनायन है वो दिखाया हुआ है पीले रंग की गेंद से, और जो आपका सल्फाइड ऋण आयन है यहाँ पे आवेश नहीं दिखाया है जी, तो आवेश को भी दिखा देते हैं। लीजिए यहाँ पे ये है हमारा जिंक सल्फाइड क्रिस्टल, यहाँ पे Zn पे चार्ज आएगा Zn plus two, sulphur के ऊपर आएगा माइनस टू। क्लियर है जी? ये देखिए तो थोड़ा समझ लेते हैं इस यूनिट सेल को, वैसे तो आपको क्लियर हो गया होगा। आप यहाँ पे देखिए कि जो पीले रंग की गेंद है ये है आपका जिंक धनायन, क्लियर है जी। और जो नीले रंग की गेंद है वो है आपका क्या है जी, सल्फाइड ऋणायन, सल्फाइड ऋण आयन, ये सारे नीले वाले। अब अगर मैं पूछूं आपसे कि भैया बता दो जिंक सल्फाइड में samanvay sankhya क्या होगी, तो आप देख लीजिए किसी एक को पकड़ लीजिए। यहाँ पे जिंक आयन हमने पकड़ लिया है, पीले रंग की गेंद है। आप देख के बताओ कि यहाँ पे इस क्रिस्टल के अंदर एक धनायन को कितने ऋणायन यानी कि सल्फाइड नीले रंग की गेंद छू रही है या संपर्क में, निकटतम संपर्क में होनी चाहिए। तो एक दो तीन चार, क्लियर हुआ जी। यहाँ पे देख लीजिए एक दो तीन और ये पीछे छुपा हुआ है जी चार, क्लियर हुआ। तो यहाँ पे samanvay sankhya चार अनुपात चार है। इसका मतलब है एक जिंक धनायन को चार ऋणायन घेरेंगे, उसी प्रकार एक सल्फाइड यानी कि एस माइनस टू को चार धनायन, चार जिंक धनायन घेरेंगे, इसीलिए यहाँ पे samanvay sankhya चार अनुपात चार होगी। क्लियर है? तो ये थी जी हमारी samanvay sankhya. आइए अब जानते हैं samanvay sankhya से लाभ। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, किसी भी क्रिस्टल के लिए अगर हम लोग बात करें तो दो चीजें बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती हैं उसकी संरचना के लिए। एक होती है samanvay sankhya, तो दूसरी होती है त्रिज्या अनुपात। पहला लाभ होता है जी samanvay sankhya या coordination number से क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ के स्थायित्व का ज्ञान होता है। याद रखिएगा, कोई भी क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ जो होता है वो तभी ज्यादा स्थायी माना जाता है जब उसकी samanvay sankhya ज्यादा हो, अर्थात samanvay sankhya किसी भी क्रिस्टल के स्थायित्व से जुड़ी होती है। जो जितना ज्यादा स्थायी होगा उसकी samanvay sankhya या coordination number भी उतना ही ज्यादा होगा। अब लेते हैं दूसरा लाभ, samanvay sankhya या coordination number क्रिस्टलीय संरचना के निर्धारण में सहायक होता है। बच्चों अगर आप थोड़ा भी संरचना के बारे में जानते हो तो वहां पे HCP, CCP इस तरह के कुछ वहां पे उनकी संरचना या व्यवस्था के बारे में पढ़ाया जाता है या आपने पढ़ा होगा। तो सिर्फ आप ये ध्यान रखिए कि अगर किसी क्रिस्टलीय संरचना के बारे में हम लोग अध्ययन कर रहे हैं तो samanvay sankhya उसकी जो निर्धारण होता है कि भाई यहाँ पे एससीपी कौन होगा, सीसीपी कौन होगा, जिंक ब्लेंडी कब होगा, रॉक सॉल्ट कब होगा, तो ये सारी जो क्रिस्टल की संरचना होती है ये बताने में महत्वपूर्ण हो जाता है samanvay sankhya. अगर samanvay sankhya आपको आती है तो क्रिस्टलीय संरचना को याद करना सरल हो जाता है, बताना सरल हो जाता है। तो ये दो मुख्य लाभ हैं samanvay sankhya के। तो बच्चों आज की वीडियो में हमने जाना samanvay sankhya या coordination number क्या होता है, फिर हमने ठोस NaCl, caesium chloride और जिंक सल्फाइड क्रिस्टल में samanvay sankhya को ज्ञात करना सीखा। साथ ही हमने जाना samanvay sankhya ke labh क्या होते हैं। उम्मीद है ये सब आपको स्पष्ट हुआ होगा। Thanks for watching.